हेलो एंड welcome दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Mohit Singh Ruhal पे। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि अगर कोई भी पर्सन सीटिंग कैपेसिटी से ज़्यादा Vehicle में अगर पर्सन्स को बिठाता है तो उसका फर्स्ट टाइम पे क्या फ़ाइन होगा और सब्सिक्वेंट टाइम पे उसका क्या फ़ाइन होगा। आज की वीडियो में हम ये टॉपिक डिस्कस करेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं और डिस्कस कर लेते हैं इस पॉइंट को। तो दोस्तों अगर कोई भी पर्सन अपने Vehicle में जो उसकी सीटिंग कैपेसिटी है आरसी के हिसाब से जो registration Certificate पे जो सीटिंग कैपेसिटी लिखी गई है उससे अगर ज़्यादा पर्सन्स को अपने Vehicle में बैठाता है तो जो उसका फर्स्ट टाइम पे फ़ाइन होगा वो पाँच सौ रुपये का फ़ाइन होगा। और सब्सिक्वेंटली अगर वो पाया जाता है सीटिंग कैपेसिटी से ऊपर पर्सन को अगर बिठाया हुआ किसी कोई भी Vehicle जिसकी आरसी के हिसाब से सीटिंग कैपेसिटी है उससे ज़्यादा अगर सब्सिक्वेंट टाइम पे भी वो बैठाता है तो सेकंड टाइम पे या थर्ड टाइम पे या उसके बाद जो उसका फ़ाइन होगा वो पंद्रह सौ रुपये का उस पर फ़ाइन होगा। तो दोस्तों मेरी सभी से रिक्वेस्ट है कि ये सेफ भी रहता है कि अपने Vehicle में जो भी सीटिंग कैपेसिटी है आरसी के हिसाब से, registration Certificate के हिसाब से, उसी के हिसाब से पर्सन्स को अलाउ करें बैठने के लिए। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आपने ये चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ऐसे ऐसे लीगल पॉइंट्स इस चैनल पर डिस्कस होते रहेंगे। Thank you so much.